राजस्थान के Jaisalmer में कुछ बदमाशों ने एक युवती को अगवा किया, फिर फिल्मी अंदाज में आग जलाकर लड़की को गोद में उठाकर सात फेरे लिए। घटना का वीडियो सामने आया, हर तरफ इसकी चर्चा हुई। तो कहानी क्या थी? दरअसल 23 साल की युवती की फॉर्च्यूनर में आए कुछ बदमाशों ने उसके घर के बाहर से अपहरण कर लिया और परिवार को लड़की की शादी दूसरी जगह नहीं करवाने की धमकी दी। हालाँकि पुलिस ने कुछ ही घंटों में लड़की को छुड़ा भी लिया और आरोपी को गिरफ्तार कर लिया, लेकिन लड़की के परिजनों का कहना है कि आरोपी लड़के के साथ देने वाले अब तक गिरफ्तार नहीं हुए, जिसकी वजह से उनके परिवार को खतरा है। तो चलिए अब आपको ये पूरी फिल्मी कहानी समझाते हैं जिस पर राजस्थान में इस वक्त हंगामा है। राजस्थान के Jaisalmer से सनसनीखेज घटना सामने आई। यहां मोहनगढ़ थाना क्षेत्र के सोखला गांव में उस वक्त हड़कंप मच गया जब फॉर्च्यूनर से आए थे 15 से 20 बदमाश। उन्होंने एक लड़की को उसके घर के सामने से उठा लिया। इतना ही नहीं, वो लड़की को एक वीरानी जगह पर ले गए जहां एक आरोपी ने उसके साथ जबरदस्ती फेरे लिए। इस घटना का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल है, जिसमें देखा जा सकता है कि एक सुनसान जगह पर आरोपी लड़की को गोद में लेकर जबरन फेरे लिए जा रहे हैं। वहां पर घास जल रही है, वहां पास में एक फॉर्च्यूनर खड़ी है, जहां पास में खड़ी एक महिला भी दिख रही है। सोशल मीडिया पर लोगों का कहना है कि इस घटना से समझ आता है कि राजस्थान में बदमाशों के हौसले कितने बुलंद हैं। इस घटना से इलाके में दहशत का माहौल है। असल में लड़की की पहले कहीं सगाई हुई जो बाद में टूट गई। उसके बाद उसकी दूसरी जगह सगाई हुई। 12 जून को उसकी शादी होने वाली थी, मगर इससे पहले ही फिल्मी अंदाज में 1 जून को उसका अपहरण हुआ। इसके बाद एक वीडियो वायरल हुआ जिसमें देखा गया कि घास में आग लगाकर एक आरोपी उसे गोद में जबरदस्ती उठाकर फेरे ले रहा है। इतना ही नहीं, आरोपियों ने लड़की के परिवार को धमकी दी कि अगर उसकी कहीं और शादी हुई तो ठीक नहीं होगा। उन्होंने लड़की को बदनाम करने की धमकी दी। परिजनों ने पुलिस से इस घटना की शिकायत की। फिलहाल लड़की को छुड़ा लिया गया है, आरोपी को अरेस्ट करके जेल भेज दिया गया है। रिपोर्ट के मुताबिक लड़की 8वीं पास है, जबकि आरोपी साइंस से ग्रेजुएट है। वो फिनांस का काम करता है। इस मामले में लड़की के परिजनों का कहना है कि अभी तक सभी आरोपियों की गिरफ्तारी नहीं की गई है, वो खुलेआम घूम रहे हैं। वो दोबारा लड़की को किडनैप कर सकते हैं और उसकी धमकी भी दे रहे हैं। उनकी गिरफ्तारी नहीं हुई तो वो आंदोलन करेंगे। वो लड़की के साथ जबरन फेरे लेने वाला वीडियो जब वायरल हुआ तो कोशिश थी कि उसकी बदनामी हो जाए ताकि उसकी कहीं और शादी ना हो। इस मामले में पुलिस का कहना है कि मुख्य आरोपी गिरफ्त में है, बाकी की तलाश चल रही है। खैर जो भी हो, फिलहाल राजस्थान में ये मामला गरमाया हुआ है। एक तो राजस्थान में गर्मी की तपिश और दूसरी ओर इस मामले ने और ज्यादा राजनीति को सुलगा दिया है कि क्या वाकई राजस्थान में लड़कियां सुरक्षित नहीं हैं।
मन से उजाला कर चले, मन से उजाला कर चले, एक Amar Ujala कर चले।
Amar Ujala कर चले।